आपको जानकर हैरानी होगी कि जिराफ 24 घंटे में महज 30 मिनट ही सोता है और उसमें भी एक मिनट में वह महज पांच मिनट ही सो पाता है। आमतौर पर एक इंसान के दिल का वजन महज 300 से 350 ग्राम ही होता है, पर जिराफ ऐसा जानवर है जिसके दिल का वजन लगभग 11 किलो होता है। उसका दिल एक मिनट में करीब 170 बार धड़कता है। जिराफ के एक नवजात बछड़े का वजन लगभग 100 किलोग्राम होता है। ये 55 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकते हैं। जिराफ की लंबाई अधिक होने की वजह से इन्हें झुककर पानी पीने के लिए अपने पैर फैलाने पड़ते हैं। जिराफ के जीभ गहरे नीले रंग के होते हैं और ये 50 से तिरावन सेंटीमीटर लंबे हो सकते हैं। अपनी जीभ से ये अपनी कान भी साफ कर सकते हैं। हम इंसानों की तरह इनके भी बत्तीस दांत होते हैं। जिराफ अफ्रीका में उत्तर में चैड से दक्षिण में दक्षिण अफ्रीका तथा पश्चिम में नाइजर से पूर्व में सोमालिया तक पाए जाते हैं। जिराफ मुख्यतः मैदानी इलाकों या छितरे जंगलों में पाए जाते हैं। जंगलों में जिराफ का जीवन काल 10 से 15 वर्ष तक का होता है। वहीं चिड़ियाघर या देखरेख में उनका जीवन काल 20 से 25 वर्ष तक होता है। मादा जिराफ को काउ कहा जाता है, जबकि नर जिराफ को बुल कहा जाता है। बेबी जिराफ को काफ कहा जाता है। जमीन पर मौजूद पानी को पीने के लिए एक जिराफ को अपने आगे के पैरों या घुटनों को टेकना पड़ता है, क्योंकि इसकी छह फुट लंबी गर्दन जमीन तक पहुंचने में छोटी रह जाती है। मादा जिराफ का गर्भकाल 400 से 460 दिनों तक का हो सकता है, यानी कि 14 से 16 महीनों का। 50% जिराफ अपने जन्म के छह महीने के अंदर ही तेंदुए और जंगली कुत्ते जैसे जानवरों का शिकार हो जाते हैं। शिकार और अन्य कारणों की वजह से जिराफ अफ्रीका के सात देशों में विलुप्त हो चुके हैं। संभोग से पहले मादा जिराफ नर जिराफ के मुंह में पेशाब करती है। उनके पैर की ऊंचाई हम मनुष्यों से भी लंबे होते हैं, लगभग छह फीट। इनकी गर्दन की लंबाई भी छह फीट से अधिक लंबी हो सकती है। जिराफ का वजन कितना होता है? नर का वजन लगभग 1200 किलो, वहीं मादा 830 किलोग्राम की हो सकती है। जिराफ को 15 महीने तक गर्भावस्था में रहना पड़ता है। जिराफ अपनी लगभग पूरी जिंदगी खड़े ही बिता देते हैं। ये खड़े सोते हैं और ऐसे ही बच्चे भी पैदा करते हैं। हालांकि ये अपने पैर मोड़कर बैठ भी सकते हैं, लेकिन ऐसा बहुत ही कम होता है। जिराफ के उम्र का पता उसके त्वचा के धब्बों से लगाया जा सकता है। धब्बे जितने गहरे होते हैं, जिराफ की उम्र उतनी ही अधिक होती है।
The lion's already, he's already.
जिराफ के पैर इतने मजबूत होते हैं कि वह शेर को भी लात मार उसकी जान ले सकती है। जिराफ के शरीर से पसीना नहीं निकलता है। शायद यही वजह है कि उन्हें कम पानी की जरूरत पड़ जाती है।
जिराफ पृथ्वी का सबसे लंबा स्तनधारी जीव है। जब ये पैदा होते हैं तो इनकी लंबाई लगभग 6 फीट होती है। नर जिराफ की लंबाई 18 फीट तक हो सकती है, वहीं मादा की ऊंचाई 14 फीट तक हो सकती है। ज्यादातर जिराफ कुछ दिनों के अंतराल में पानी पीते हैं। इन्हें पानी की कुछ मात्रा पौधों और पत्तियों के माध्यम से भी मिल जाता है। जिराफ 24 घंटे में सिर्फ 5 से 30 मिनट में ही अपनी नींद पूरी कर सकते हैं। कई बार ये एक से दो मिनट की झपकी भी ले लेते हैं। इसका दिल एक मिनट में लगभग 60 लीटर खून पंप करता है। इसके अलावा इसका ब्लड प्रेशर भी हम इंसानों की तुलना में दोगुना होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि नर जिराफ और मादा जिराफ एक ही पेड़ के अलग-अलग हिस्सों को खाते हैं, इसीलिए नर और मादा के बीच खाने को लेकर एल्डढाई नहीं होती है। जिराफ का वैज्ञानिक नाम कमिलोपार्दालस है। यह नाम इसके ऊंट जैसे मुंह और ऊंचाई तथा तेंदुए जैसी धब्बों वाली त्वचा के कारण पड्डीडीधा। दुनिया भर में जिराफ की नौ प्रजातियां हैं जो अपने आकार, त्वचा, रंग तथा निवास स्थान के अनुसार भिन्न-भिन्न होती है। जिराफ जुगाली करने वाला सबसे बद्धा थलीय जीव है। सामान्यतः ये एक बार में लगभग 30 किग्रा भोजन निगल लेते हैं और बाद में जुगाली करते हैं। इसका दिल एक मिनट में लगभग 60 लीटर खून पंप करता है। इसके अलावा इसका ब्लड प्रेशर भी हम इंसानों की तुलना में दो गुना होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि नर जिराफ और मादा जिराफ एक ही पेड़ के अलग-अलग हिस्सों को खाते हैं, इसलिए नर और मादा के बीच खाने को लेकर लड़ाई नहीं होती है। शांत रहना पसंद करते हैं। वैसे भी यह चिल्ला नहीं सकते। जिराफ के पैर का आकार 12 इंच यानी कि 30 सेंटीमीटर या एक फुट तक का हो सकता है।